सो हेलो ब्रीवन जेसी सी गुरुकुल की सभी मेमरवासियों के तरफ से आप चबी को जोहार अभिननदन वेख कती तो आज के इस सिसन के माध्यम से हम लोग धनबाद चोकिदार भरती का फोर्म कैसे भरना है जो की ओफलाइन फोर्म भरा जा रहा है उसका कंप्लीट यहां प का भी लिंक मिल जाएगा आप उस वार्सप गरुप से भी जोड़ जाएगे इन दोनों जगह पर इसका PDF आप लोगयो का फोर्म दे दिया जाएगा इसी PDF आप लोगो को प्रिंटूट करवाना है और इसे फोर्म भर करके आप लोग का जो भी अपना पोस्ट अप्स होग उ आति साथ कौन कौन सा डोक्यूमेंट शाथ में आप लोग को जे रोक्स और जे रोक्स जितना भी आप लोग करवाईएगा सब में आप लोग का अपना सिंगनेचर कर देना तो चलिए हम लोग फाइनली सेशन को प्रारम करते हैं सबसे पहली बात यहां पे जो फोम है यहां आप लोग को अपना अप्रणगिन फोटोपास्पपस क्रोंट श्रिपकाना उसके बाद यहां पे फिर आप लोग का अपना सिंगनेचर कर देना याद रे आदा सिंगनेचर फोटो के ऊपर होना चाहिए आदा उसके बाद देखिए इस सेक्षन में आप लोगा अपना अंचल का नाम लिखना है थान का नाम लिखना है आवधित बिट संख्या का नाम लिखना है और पंचायत का नाम लिखना है अभ्यार्थी का नाम यहाँ पर आप लोगा अपना हिंदी में नाम लिखना है फिर यहाँ पर अंग्रेजी में नाम लिखना है फिर पिता एवं पती जिनका भी नाम आप दर्च कर रहे होंगे सबसे पहले हिंदी में दर्च किजीएगा फिर अंग्रेजी में दर्च किजीएगा उसके बाद देखिए यहां पर जनम तित्थी आप लोगों को आंक में पूछा राज अंक में केश से पुछा जा रहा है कि कितना में आप लोग वाया जनम हुआ है एतना महिना में जनम हुआ है इतना तारीक को जनम हुआ उसका लिख देने उसके बाद फिर यहां पर अपना सब्द में लिख देना है जैसे कि किनी का जन्म मान लिया जाए जनम कितना में हुआ है कि दस तारीक कि दस तारीक चौंथा महिना और 2020 में जनम हुआ यहां पर क्या ची लिखेंगे यहां पर हम लोग लिखेंगे दस चार यानि की अप्रेल 10 अप्रेल 2000 इस परकार आप लोगो सब्द में लिख देना अब यहां पर देखिए आठ आठ दो हजार 24 तक केतना साल महिना हो रहा है तिसको कैसे निकाल लिएगा आप लो 2024 लिख देना फिर आठ महिना फिर आठ तारिक अब इस गनिडेट का जनम कितना हुआ है 2014 महिना में और डार्रत को जनम हुआ हुआ तो ओध south गतने जब यहां से एक महिना पैचा लेकित कितना जाएगा एक महिना कितना दिन 30 दिन तो 30 दिन आप अपर कितना बशाए 28 दिन बशा तो 28 वही चीजिए शार चल गया तो यहां कितना महिना बच गया 7 महिना साथ में चार गया तो 3 और 24 डेबल सुनी तो 24 कितना दिन कितना महिना हो रहा है 24 साल 3 महिना 28 दिन तो उसी तरीके से यहां लिख देना है 24 साल 3 महिना 28 दिन उसके बाद फिर अभ्यार्थी का अस्थाई पता है आप लोग का पूरा अपना अस्थाई पता लिख देना है साथ में pin code भी दर्च कर देना है pin code इसलिये दर्च करना जरूरी बन जाता है चुकि जो भी आप लोग का post के माध्यम से भेजा जाता है वो जो connect करता है वो pin code के जर्ये ही अगले भी पत्रचार का पता लिखा गया है पीन कोड सहीत पोस्ट के माधियम से जो भी कुछ भेजा जाता है वो पीन कोड के जरिये ही ट्रिक किया जाता है उसके बाद पिर यहां पे देखिया राष्ट यह था तो भारतिये इंडियन लिख देना है यहां पे अपना से आप लोग का निसान है इन दो चीन निसान को यहां पर आप लोगो लिख देना है उसके बाद देखिए अगला सेक्षण है जो कि मेट्रिक का तो किस बोड से पास की जनरली जो आप लोग जेक बोड जहारकन एकडमी कॉंसिल राची जेक लिख देना है कि सुप वर्स प यानि कि 80% अगला सेक्षन देखिए किस केटेगरी से आप समंद्ध रखते हैं अपना केटेगरी लिग देना है यहाँ पर आप लोग को अपना जो भी जेंडर है महिला पुरूस वो चीज़ का जिकरी यहाँ पर करना है यहाँ आप दिव्यांग है तो किस केटेगरी में दि विजेता हसिल किया तो उसका उपलब्दी का जनकारी दे देना है फिर यहाँ पर देखिए आवासी परमान पत्र जो रेफ्रेंस नंबर होता है देखिएगा बाया तरफ में जे एच आर सी ओब्लिक दोचार चोबिस ओब्लिक कुछ चार पांच डिजिट का नसंखिया होत को इंखतार यह परिछय सूनreally जो कि बैंक ड्राप्ट के जरी आप लोगों इहां पर देना होगा बैंक ड्राप बनेगा कहां मैजित एकी लायक करके आपना बेंक चले जाना है और ATM लेकर के बेंक चले जाना है वहाँ पर बोल लिएगा आप लोग की बेंक रब बनाना है तो पुछेंगे किसके नाम से बनवाना है तब आप लोग को बताना है कि उपायुक धनबात के नाम से बताना है यादि आपके पास ATM नहीं है कोई बात नहीं है आपको फिर उस कंडिशन में भारतिय पोस्टल ओडर बनवाना है जो कि यहाँ पर आप अपलिक में भी देख पा रहेंगे तो भारतिय पोस्टल ओडर यह आप लोग को पोस्ट ओफिस में मिल जागा आप वहाँ पे केस पैसा दिजिएगा पोस्ट ओफिस में तो वह जो कि भारतिय पोस्टल ओडर देंगे आप अपना केटेगरी के अनुसार देख लेजएगा किस केटेगरी में कितना क्या रखा गया है तो वह सारा नोटिफिकेशन में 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 उसके बाद देखिए आपके बिरुद किया किसी तरह का कोई नाम दर्श किया गिया आपके थाना में, तो उसका जनकारी यहाँ पर दे देना है, उसके बाद देखिए यदि पूर्व में चोकिदार के रूप में कारी किये हैं, पहले चोकिदार पत पर बहा लें, किस अंचल में, किस भीट संख्या में, क 20 नंबर दिया जा रहा है ज़िए आप सोचिएगा कि हम 15 साल काम की हैं तो हमको क्या 30 नंबर दे दिया जागा नहीं ऐसा कते ही पोसीबल नहीं है आपको 20 नंबर तक अधिक्तम दिया जाएगा यह चीज होने बाद देखे यह आप लोग का घोशना पत्र होगी है यहाँ पर अपना अस्थान लिख दीजेगा तीथी लिख दीजेगा और यहाँ पर अपना सिगनेचर कर देना है जिस तरह के से आप लोग अपने फोटो में सिगनेचर की हैं उसके बाद देखे यह आप है है चुकिदार यहां पर लिख देना अपने पिता पति का जो भी नम है वह चीज लिखना है यहां पर सारा अपना पत्रचार पता यानि कि जिस पते पर ये एडमिट कार आप लोग को भेचा जाएगा रिटर्न तो उसका complete जनकारी देना है साथ ही साथ यहां पर पीन कोड भी आप लोग को लिखना जरूरी है पीन कोड लिखना इसलिए जरूरी है चुकि देखिए पीन कोड के जरिये ही जो भी पोस्ट के थुरू भेजा जाता है वो ट्रेक किया जाता है पीन कोड तो इसलिए पीन कोड महतुपून हो जाता है उसके बाद फिर यहां पर देखिए पुना आप लोग को अपना एक रहेंगिन फोटो साइज या चिप खाना है आधा फोटो सिगनेचर क के नीचे होने साहिए अब यह रही बात दीए आप लोगा केवल कर्याले के द्वारा भरा जाएगा देख सकती है फिर से पुना यह देख सकते हैं दो यहां पर एडमिट कार कर दे दिया गया है दोनों भरत दीजेगा कोई दिकत नहीं है यहां पर वही है अपना किस पत के नाब पति पिता का नाम पत्राचार यहां पर फोड चिपका देजिएगा और यह केवल करियाले के दुआरा आप लोग प्रोल नंबर दिया जाए परिश् hätte परिछा के ति向 यह सारा जो है यह चीज आप लोग को डिसाइड करके दिया जागा करियाले के तरब से यह हो गया तीन पेज का आप लोग का फोर्म चलिए हम लोग देखते हैं कि कौन कौन सा डोक्योमेंट्स है जो की जेरोक्स जिसका साथ में आप लोग को देना पड़ेगा सबसे पहली बाद आवेदर करने की परकिरिया तो जो भी फोम आप लोग का दिया गया है वो फोम आप लोग का देना पड़ेगा पहला बात आप लोगा जो 10th का मार्क्षीट है और जो परमान पर जो एक साल बाद ओरीजिनल सर्टिफिकेट बन के आता है तो वो चीज देना है और साथ में मार्क्षीट जिसमें नमबर दिया रहता है इस दिसे में इतना नमबर पहला गया 10 का मार्क्षीट और रिजिनल चेटिफिकेट दूसरा होगया आप लोग का अस्थानिय निवासी जीसे हम लोग रेसिडेंशल सेटिफिकेट के नाम से रहते हैं तीसरा होगया आप लोग पर जाती जींत जाती आप लोग का फोव में सुख़ है रहेगा दो एक्स्टा फोटो यानि अनि टोल चाहर फोटो ही आपका जो की लिभापंग के सब्सक्राइब ना चतना बहूंपी को पी आप लोग को सिंग्नेचर कर देना है यह चीज हो गया और साथ ही साथ इसके अलावा क्या दीजिएगा तो जो बेंक ड्राफ्ट है उसका भी जे रोक्स आप लोग दे दीजिएगा चुकि अधि आप लोग का जो संख्या डेट लिखने में किसी तरह का कोई गलती हो जाता है तो वहां से जो भी करमचारी होंगे वह स्वयम से आपका बेंक ड्राफ देख करके उस चीज को सही कर देंगे यह चीज हो जाने के बाद देखिए आप लोग का फिर पोस्ट ओफिस जाना है वहां से आप लोग को लिफाफा खरीदना है जब लिफाफा खरीद दिएगा तो वह ऐसे रहेगा मान लिजे रेक्टेंगल का कार करेगा तो यहां पर आप लोग को अपना पता लिखना है कि आप अपना पता जितना भी है और यहां पर उस पते को दर्श करना है जिस पते पर आप लोग को यह वेकेंसी पहुचानी है तो चलिए हम लोग जिस पता पर वेकेंसी को पहुचानी है उसी का जिकर हम लोग देख लेत उप समाहर्ता परभारी जिल्ला समानिसा का धनवाद उपायुक्त सा जिल्ला दंडा दिकारी का करियाले धनवाद और यह पीन कोड देना भूलिएगा नहीं बिग्यापन संखिया आवदेक पद का नाम बीट संखिया का नाम ग्राम का नाम संबंदित पंचायत का नाम अंचल का नाम थाना का नाम यह सभी सिक्वेंस आप लोग के इस तरह लिफापा रहेगा तो यहां पर भर देना है पहले यहां पर लिखेगा बिग्यापन संखिया तो 01.2024 का चोकिधार पद के लिए पहला ब् sequency ए तो 01.2024 लिख दीजएगा kal में नोटिफिकेसन में उपर में आप लोग का लिखा हुआ है यहां पिर पद का नाम कीिस पद के लिए चोकिधार जरूरी है तो आयोप्स हो कि आप लोगों के सारे डोट फॉम कैसे क्या भरना है वो सारे आप लोगों के डोट हिलियर हो चुकी होगे और हां बीट संख्या यह सब भरने में एक यहां पर बड़ी दिक्कत आती है विद्यात्यों के साथ में कि बहुत सारे लोगों के साथ यह चीज दिखा जाता है को उनका बीट गाउं का नाम पंचायत का नाम नहीं है तो वैसे फिर वो क्या करेंगे तो वैसे कंडिशन में आपको करना है कि जो भी आपका सबसे नजदीकी गाउं है जो नजदीकी पंचायत है उसी का नाम उपर में दर्ज करना है उसी का बीट संख दर्च करना है और जहां नीचे आप देखते होंगे अस्थाई पता तो वहां पर अस्थाई पता आप लोग को अपना सर्टिफिकेट के अनुसार भरना है तो आई होप सो की सारे जो आप लोग का एक छोटा छोटा चीज जो तकलिफ कर सकती है फोम भरने के समय में फोम भरन कोई भी कनफ्यूजन कहें पर फोम भरने में तकलिफ कठिनाई होती है तो आप लोग कमेंट सेक्षन में कमेंट किजिए उसका भी आप लोग का निश्कासन करने का पूरा यहां पर परियास किया जाएगा